नमस्कार दोस्तों तो पाँच टाटा के स्टॉक नब्बे बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं। पाँच टाटा के स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट होने वाली है नब्बे बिलियन डॉलर, सात लाख बीस हज़ार करोड़ रुपए। कोई पाँच दस हज़ार करोड़ की बात नहीं है, सात लाख बीस हज़ार करोड़ रुपए। जितनी कंपनीज़ की पूरी नेटवर्थ नहीं होती, उतनी इन्वेस्टमेंट आने वाली है इन पाँच कंपनीज़ के अंदर। तो एन चंद्रशेखर जी ने कहा है टाटा ग्रुप के तो बड़ी बातें किस किस एरिया में आने वाली है वो पाँच स्टॉक का नाम डिस्कस करेंगे। चैनल पे तो सब्सक्राइब वाला बटन और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। देखिए, सबसे पहले जो है ई कॉमर्स में दो हज़ार सत्ताईस तक आनी है इन्वेस्टमेंट पाँच साल में, तो ई कॉमर्स में होने वाली है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में, बैटरीज में और रिन्यूएबल एनर्जी में। सबसे पहले ई कॉमर्स की बात कर लेते हैं। ई कॉमर्स में सबसे पहला जो स्टॉक नाम में आता है वो आता है ट्रेंट। ट्रेंट का जो फ्यूचर है बहुत स्ट्रॉन्ग फ्यूचर है दोस्तों ई कॉमर्स के साथ। दूसरा आता है टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट। देखिए फ्यूचर इसका है, आज गिरा है कोई बड़ी बात नहीं, मार्केट पूरी गिरी है, कोई मतलब ऐसे डरने वाली बात नहीं है, स्टॉक नहीं खत्म होने वाली, मार्केट नहीं खत्म होने वाली, कुछ नहीं होने वाला, ध्यान रखिएगा। तीसरा स्टॉक टाटा केमिकल, अगर बैटरीज में जाना है तो ये वो स्टॉक है जिसको सबसे ज्यादा फायदा होने वाला है टाटा केमिकल, और अगले आने वाले पांच साल में ये बहुत बड़ा मल्टीबैगर साबित हो सकता है, ध्यान रखिएगा। अगला आता है tata power कंपनी लिमिटेड। देखिए रिन्यूएबल में पैसा खर्च होगा और बातें चल रही हैं कि एक लाख करोड़ या कितने इन्वेस्टमेंट करेगी, बहुत पैसा इन्वेस्टमेंट होने वाला है इस कंपनी के अंदर, तो नजर बना रखिए, फ्यूचर का बहुत बड़ा मल्टीबैगर साबित होगा ये स्टॉक भी। अगले स्टॉक की बात करते हैं टाटा मोटर्स। इलेक्ट्रिक व्हीकल बनेंगे, कंपोनेंट बनेंगे। इसके अलावा एक और स्टॉक है टाटा इन्वेस्टमेंट, उस पर नजर बना रखनी है, वो बहुत बड़ा मल्टीबैगर वो भी साबित होगा आने वाले टाइम में। और कई दिन से मैं उसको बता रहा हूँ, वो ऊपर चढ़े ही जा रहा है, चढ़े ही जा रहा है। तो स्टॉक बहुत अच्छे हैं, स्टडी कीजिए इन स्टॉक्स को, और इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट के बाद धूम तो पक्की मचेगी।